Hello students, welcome you to our YouTube channel Navjeevan Gharsana. हाँ जी स्टूडेंट्स, अभी तक आपका जो पहले होमवर्क ये वर्क हुआ है वो हुआ है multiply में। तो अब तक आपने वन डिजिट का और टू डिजिट का मल्टीप्लिकेशन सीखा है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो रहेगा वो भी multiply ही है, पर इसमें आपको हंड्रेड्स तक मल्टीप्लिकेशन सिखाया जाएगा, जो कि आपकी एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री है। Let us start. हाँ जी, फर्स्ट आपका क्वेश्चन है ए, ये है वन हंड्रेड थर्टी फाइव। इसको आपको सेवन से multiply करना है। तो अभी तक आपने टू डिजिट का किया है, वैसे ही सेम ये रहेगा। देखो पहले जो आप जैसे आपको यहाँ दिया हुआ सेवन, आपको वन हंड्रेड थर्टी फाइव को सेवन से multiply करना है। तो पहले सेवन को वंस के डिजिट से multiply करोगे, सेवन को आप फाइव से multiply करोगे तो सेवन फाइव ज़ा, पहले सेवन का टेबल लिख लो, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। तो फाइव तक है, सेवन का टेबल हमने फाइव तक लिख लिया। अब सेवन फाइव ज़ा हमारे पास क्या है, थर्टी फाइव। तो इसमें वंस का डिजिट है फाइव और टेंस का डिजिट है थ्री। तो जो वंस का डिजिट है वो यहाँ लिखेंगे फाइव, जो आपका सेकंड डिजिट है वो आपका रहेगा कैरी, वो नेक्स्ट डिजिट के साथ ऐड होगा। अब सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और ऊपर हमारे पास थ्री कैरी थे, तो अब हमारे पास हो जाएगा ट्वेंटी फोर। तो उस ट्वेंटी फोर में से यहाँ हम फोर लिखेंगे और जो नेक्स्ट वन टू है हमारे पास वो हमारा जाएगा आगे कैरी। अब आप जो हंड्रेड का डिजिट है उसको सेवन से multiply करोगे, जैसे सेवन वन ज़ा सेवन और हमारे पास टू कैरी के थे वो उसमें ऐड करोगे एट और नाइन, हमारे पास कितना हो जाएगा नाइन। तो हमारा आंसर हुआ नाइन हंड्रेड फोर्टी फाइव। तो ऐसे ऐसे ही आप नेक्स्ट क्वेश्चन करोगे। एक बार इसे रिपीट करते हैं। सेवन को पहले हमने फाइव के साथ multiply किया, जो कि हमारे पास आया सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। तो थर्टी फाइव में से वंस का डिजिट हमने जस्ट उसके नीचे लिखा और थ्री जो हमारे पास कैरी रहा वो हमने सेकंड डिजिट के ऊपर लिख लिया। अब सेवन को हमने सेकंड यूनिट सेकंड डिजिट के साथ multiply करना है, जो कि है थ्री। सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो आपने ऊपर वाले थ्री भी उसमें ऐड करने हैं, ट्वेंटी वन और थ्री ट्वेंटी फोर। Then four आपने यहाँ लिखा और टू आपका कैरी हुआ। अब आपके पास एक डिजिट और बचता है जो कि है वन, सेवन वन ज़ा सेवन और जो टू हमारा कैरी था वो उसमें ऐड किया, नाइन आया।
नाउ हम नेक्स्ट क्वेश्चन करके और देखते हैं। इसमें टू है, टू का टेबल हमें थ्री तक पढ़ना है। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर और टू थ्री ज़ा सिक्स। तो सिक्स एक सिंगल डिजिट है, इसमें आपका कोई कैरी नहीं रहेगा, तो आप सिंगल डिजिट यहाँ लिख दोगे। सेकंड, टू को अगर आप वन के साथ करते हो तो टू वन ज़ा टू, ये भी सिंगल डिजिट है तो इसमें भी कुछ कैरी नहीं रहा। नेक्स्ट, टू फोर ज़ा एट, तो आप इसको भी वैसे ही लिख दोगे। इस क्वेश्चन में आपके पास कोई भी कैरी नहीं था तो एज it is number लिख दोगे। नेक्स्ट एक और जीरो वाला है, वो करके देखते हैं। टू हंड्रेड सेवन, इसको आपको करना है फोर के साथ मल्टीप्लाई, तो इसे कैसे करोगे, फोर का टेबल सेवन तक पढ़ोगे, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, तो आपके पास दो डिजिट आई हैं ट्वेंटी एट। तो वंस वाला अगर दो डिजिट का आपके पास आंसर आ रहा है तो उसमें से वन डिजिट आप यहाँ लिखोगे, सेकंड आपका कैरी रहेगा। तो यहाँ पर अगर आप फोर को टू जीरो के साथ करोगे तो फोर जीरो ज़ा जीरो और उसमें टू ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, वो आपका जो टू आया था वो यहाँ कैरी वाला टू लग जाएगा। नेक्स्ट फोर को टू के साथ करना है तो फोर टू ज़ा एट, जीरो वाले सम में ऐसे करना है। एक बार फिर रिपीट करते हैं, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, एट लिखा टू कैरी, फोर जीरो ज़ा जीरो, टू कैरी के जीरो में ऐड करोगे तो टू आएगा जो हमने यहाँ लिख दिया। या हम अगर आगे जीरो है तो हम एज it is number भी लिख सकते हैं। Then four to ज़ा एट। हाँ जी, I hope आपको ये समझ में आया होगा। अब फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स और सेवन्थ सम आप करके देखोगे। ओके स्टूडेंट्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.